नमस्कार दोस्तों क्लास सेवन तमारास्टा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्टर नमबर 9 डारेक्ट एंड इनवर्स प्रोपर्शन प्रेक्टिसिट 39 में कुशन नमबर 2 हमें आज यहाँ पे सौल करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को डिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेर करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें अब देखिए क्वेशन नंबर टो क्या है विराट और समराट तोगेदर इन्वेस्टेट 50,000 एंड 1,20,000 रुपीज टू स्टार्ट बिजनेस विराट और समराट में समराट ने विराट ने 50,000 समराट ने 1,20,000 रुपीज एक बिजनेस शुरू करने के लिए जमा किये है अब प्रॉपिट होने की बजाए यहाँ पर लॉस हो आए उनको 20% का तो हर एक को कितना लॉस होगा अब यह जो कॉशन है वो हम दो तरीके से साल कर सकते है 50,000 का 20% फाइंड कर लेजिए वो विराट का लॉस होगा और 1,20,000 का 20% फाइंड कर लेजिए वो समराट का लॉस होगा हम ऐसे भी कर सकता है यह एक मेथड हो गई दूसरी मेथड है इन दोनों के कुल मिलाके कितने पैसे होते है 1,20,000 प्लस 50,000 तो 1,70,000 हो गए तो 1,70,000 जो रुपीज है उसके 20% फाइंड करना है तो जो भी अंसर आएगा वो उतना टोटल लॉस होगा उन दोनों का अब जो लॉस होगा वो 50,000 इस टू 1,20,000 इस रेशो में ही होगा तो इनका रेशो फाइंड करके जो भी रेशो आएगा उस रेशो में हमें जो पी लॉस था टोटल लॉस उसको इस रेशो में डियाइड करना है तो चली हम जो सेकेंड मेतर है उससे हम सौल कर लेते हैं क्वेशन तो टोटल इन्वेस्टमेंट जो होगी टोटल इन्वेस्टमेंट वो हम लिखेंगे 50,000 प्लस 1,20,000 तो यह होगा 1,70,000 तो लॉस जो होगा वो होगा 20% तो 20% आफ 20% आफ 1,70,000 तो 20% को हमें यहाँ पे लिखना है 20 divided by 100 परसिंटेज का यहाँ का सिंबॉल यहाँ से हटा देने के बाद दिनाम्ट में 100 आएगा आफ को मल्टिप्लाइ करके फिर 1,70,000 यहाँ पे लिखना है तो दो जिरोज यहाँ के दो जिरोज यहाँ के तो 34,000 रुपीस का लॉज जो है वो दोनों में मिला के हुआ है अब जो रिशो है इन्वेस्टमेंट का तो हम यहाँ पे लिखेंगे रिशो आफ इन्वेस्टमेंट रिशो आफ इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट का रिशो है 50,000 is to 1,20,000 इनका जो रिशो आएगा उसी रिशो में इस पैसे को हमें डियूईड करना है तो यहां के four zeros यहां के four zeros cancel five is to twelve इस रिशो में जो भी उनका प्रापिट होगा या लॉस होगा दोनों भी इसी रिशो में डियूईड हो जाएगा अगर प्रापिट होता तो भी इसी रिशो में डियाइड होता और लॉस होगा तो भी इसी रिशो में ही डियाइड होगा तो लेट जो विराट है फर्स्ट हमारा एक विराट है दूसरा समराट है विराट समराट तो यहां पर विराट का लॉस लेट विराट लॉस भी हमें ल एक्स के कैसे लेना है क्यों लेना है वह हमने एक्स्प्यूइन किया है तो पहले वह भी वीडियो आप जरूर देखें तो यह आपका असान से समझ में आ जाएगा नहीं तो यहां पर ही आप मतलब इसे तर्मज लेजिए कि इस डिश्यो में अगर इस इस नंबर को डियाड कर 34,000 होनी चाहिए तो यहां पर 5X प्लस 12X is equal to 34,000 तो 5X प्लस 12X यहां पर होगा 17X is equal to 34,000 तो यह एक्स की वाल्यू हमें यहां से फाइंड करनी है तो 34,000 को 17 से डिवाट करिए 17 टूज़ा 34 और यहां पर 30s तो यह एक्स की वाल्यू हो गए 2000 तो यह एक्स की वाल्यू टूज़ाजन हो गई तो विराट का जो भी लॉस है वो 2000 इंटू 2,000 इंटू 5,000 होगा तो लॉस आफ विराट और हमें लेना है लॉस आफ सम्राट तो विराट का जो लॉस होगा वो 5 इंटू 1 एक्स है तो यह एक्स की वाल्यू 2,000 आगई तो 10,000 रुपीज 10,000 रुपीज होगा विराट का लॉस और 12 into X समराट का लॉस है तो X के वह लिए 2,000 12 into 2, 24,000 तो यहां पर रुपीज लिखना है 10,000 रुपीज विराट का लॉस होगा 24,000 समराट का लॉस होगा Question number 3 Shweta, Piyush and Nachikit together invested 80,000 रुपीज and started a business of selling sheets Selling sheets and toils from Solapur Shweta, Piyush और Nachikit यह तीनों ने मिलकर 80,000 रुपीज जमा किये हैं और वो invest किये हैं selling business में Selling है sheets और toils का जो कि Solapur से लेकर वो selling कर रहे हैं तो total जो investment है तेनों का वो है 80,000 Shweta's share of capital was 30,000 रुपीज and Piyush 12,000 Piyush का capital 12,000 Shweta का capital 30,000 at the end of the year they had made a profit of 24,000 एक साल के बाद उनको 24% का sorry 24% का profit यहां पे हुआ है what was Nuchiket's investment and what was his share of the profit Nuchiket की investment क्या है और Nuchiket का जो share of the profit है profit का जो share है वो कितना है हमें यहाँ पे पाइंड करना है देखो तीनों का मिला के जो share है वो 80,000 रुपीज है तो Nuchiket का हमें पहले share find करना है investment का तो Nuchiket's investment is equal to जो total 80,000 है इसमें से हमें minus करना है जो इन दोनों का 30,000 और 12,000 यह है शुता का और यह पिश का तो शुता और पिश इन दोनों का 30 प्लस 12,000 हम यहाँ पे 30,000 प्लस 12,000 तो 80,000 में से minus करना है 30 plus 12 42,000 तो 42,000 हम minus कर लेते हैं तो यहाँ पे 38,000 आ जाएगा जो की Nuchiket का investment होगा अब तीनों का जो investment है investment का जो ratio है उसी ratio में तीनों का profit भी divide होगा तो total profit हम बाद में find कर लेते हैं पहले हम इन तीनों का जो भी investment है उसका हम ratio पाइंड कर लेते हैं तो हमें यहाँ पे लिखना है ratio of investment तीनों का जो रिश्व है इनवेस्टमेंट का वो रिश्व दिखे जो तो श्विता का है 30,000 investment भी उसका है 12,000 और नचेकित का है 38,000 तो यहां के तीन जिरो जो हैं वो से भी के चांसल हो जाएंगे 30, 12 और 38 इन सभी को 2 से डिवाइड होगा तो 2, 15 जा 2, 6 जा और 2, 19 जा तो 15, 6, 19 इस ratio में जो भी profit होगा वो डिवाइड होगा तो अब हम टोटल profit कितना होगा 80,000 के 24% हमें find करना है तो यहां पर हम लिख लेते हैं total profit जो total profit होगा वो होगा 24% of 80,000 तो 24% को हमने यहां से निकालकर denominator में 100 लिखना है of को multiply 80,000 तो 2 zeros और 2 zeros cancel करना है तो यहां के 2 zeros और 8 से 24 को multiply करना है तो 8 forza 32 को 2 carry 3 8 to 16 plus 3 192 मतलब यहां पर 19,200 रूपीज का यहां इन सब को profit हो आए तो 19,200 रूपीज जो हैं वो 15 is to 6 is to 19 इस रेश्यों में डियाइड होंगे अब देखें 15 30,000 का जो पार्ट है वो श्वेता का इन्वेस्टमेंट था प्वेल थाजन जो ता हो वो प्यूश का ता हो प्यूश का ता और नची केत का था 19 मतलब 38,000 का तो श्वेता को 15 पार्ट मिलेंगे पीश को 6 पार्ट मिलेंगे और नची केत को 19 पार्ट मिलेंगे तो जैसे भी देखें इस नमबर को हमें इस रेश्यों में डियाइड करना है 15 is to 66 is to 19 तो इससे पहले हमने आगर रिशो में किसी नुम्बर को ध्याड करना है तो इन सब्सक्राइब करना है तो हम यहां पर लिखेंगे लेट श्वेता गेट श्वेता को सब्सक्राइब 15 एक्स रुपीज फिर पियुष को मिलते हैं सब्सक्राइब पियुष का पार्ट है 6 और 19 तो हम यहां पर 6 एक्स रुपीज लेंगे और नचिकेट के 19 एक्स लेंगे तो नचिकेट गेट्स 19 एक्स रुपीज तो इन तीनों को मिला के 38,000 रुपीज का सरी 19,200 रुपीज का प्रॉपेट हो जाएगा तो 15 एक्स प्लस 6 एक्स प्लस 19 एक्स तो इन सभी की जो एडिशन है वो 19,200 आने चाहिए तो 15 प्लस 6 यहां पर होगा 21,21 प्लस 19 तो यहां पर होगा 40 एक्स तो इस इकॉल टू 19,200 तो यह एक्स की वैलिव फाइंड करनी है तो 19,200 को 40 से डिवाइड करना होगा तो 4 से अगर हम डिवाइड कर लेते हैं तो 4,4 जा 16, 4,8 जा 32, 480 एक्स की वैलिव आ जाएगी तो शेता को हमें 15,480 पीश को मिलने है 6,480 नचिकत को मिलने है 19,480 तो इन सभी का मल्टिप्लिक्शन करके हम यहां पर आंसर लिख लेते हैं तो हम ने यहां पर तीनों को कितने रुपीश मिलेंगे वह फाइंड कर लिया है लेकिन जो पूचा कहिए उसमें सर्फ नचिकत को कितने रुपीश मिले हैं वह यहां नचीकित का इन्वेस्टमेंट 38,000 और नचीकित का जो प्रॉपिट है वो 9,120 रुपीज इन दोनों को ही हमें अंसर में लिखना है आगर एक्जाम में इन सभी का जो भी प्रॉपिट है अगर पूछा जाता है तो हमें इनको भी लिखना है तो इस वीडियो में इतना है दोस् उसमें स्वाल करने हैं तो वीडियो वाच करने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद